तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ important question या कह सकते हैं आप जी के जो कही है चंद्रियांग 2 से related जो कि आपके आने वाले examinations में पूछी जा सकते हैं तो चले शुरुवात का लेते हैं और देखते हैं हमारा आज का वीडियो तो देखते हैं कुछ question तो सबसे पहले questions मैं मतलब सिंपल डिटेल सी लेकर आए हूं ठीक है जिससे questions तैयार हो सकते हैं तो पहला नत्रिक्ष मिशन जो चंद्रमा के दक्षणी धुरुब पर सफलता पूर्वक लेंडिंग का संचालन करेगा तो यह चंद्रियांग 2 है भारत की द्वारत जो लॉंच किया गया है इसका क्या है कि यह सबसे पहला नत्रिक्ष मिशन जो की चंद्रमा के दक्षणी धुरुब पर लेंडिंग करने वाला और दक्षणी धुरुब पर सफलता पूर्प लेंडिंग का संचालन करेगा ठीक है चंद्रियां 2 है ठीक है इसके लावा पहला भारते जो स्वदेशी तकनीश से चंद्मा की सदाय पर जाएगा इसका मतलब भी है को इता कोश्चन बन सकते हैं तो जो चंद्रयान 2 जो अभी लॉंच हुआ बट अभी एट प्रिजेंट टाइम किसी वजए से इसके जो कहते हैं इसका जो संपर्ख तूट गया है ठीक है लेकिन को पहला भारती की बियान है तो इसमें कहीं बाहर से मदद ली थी तो नहीं इसने जितनी भी अपने पार्स बनाये हैं ठीक है जाहें वह भी भरहोग ऑबिटर हो ठीक है यह सब इनुन स्वदेश में ही बनाया निकिंगि भारत में बना गया ठीक है इसके अलाबा पहला भारत कि यह न ratios देंसमें मिक्षित पृधिकी के सासा चांद की सतहय पर möchte ठीके जो क्या करें कि चांद की सतहय पर जाकर के बहहन कि जानकारियां उखरता करें कर मत्रबादर का जो भी एटमोस्पियर है ठीक है या तो वहाँ पर क्या चीजे हैं उन सबका निर्क्षन करेगा चंदमा की सता पर रॉकेट उताने वाला चौथा देश कहलाएगा ठीक है तो जो भारत है अभी फोर्थ नंबर पर हो जाएगा अगर रॉकेट उताने वाला तो किसी वज़े से मिस हो चुका है ठीक है क्योंकि हो सकता है अगर सिंगनल मिल जाते हैं तो ठीक है तो एक तरह सी सिंपल से नॉलेज है कि चौथा देश कहलाएगा जिसने रॉकेट उतारने की कुशिश की बूबी चंदमा के दक्षनी धुपर ठीक है चंदयान 2 को जी एसल्वी एमके 3rd से लॉंच किया गया ठीक है तो कॉ सकती शाली लॉंचर की रूप में भी जाना जाएगा जी एसल्वी एमके 3rd और इसे पूरी तरह से देश में ही निर्मत किया ठीक है तो इसे बनाने में कोई भी बाहरी मदद नहीं ली गई है भारत में ही इसे बनाया गया है भारत की मदद से इसके बाद नेक्स है और और प्रत्वी तथा चंद्यान 2 के लेंडर जो लेंडर का नाम है वो क्या है विक्रम है याद रखे जो लेंडर है जो टू में जो लेंडर कही उसकी आगया उसका नाम है विक्रम तो जो और बिटर रहेगा उसका काम रहेगा कि वो चंद्रमा की सतय का निक्शन करेगा प्रत्वी पर अपना सिग्नल भेजी का जो भी उसे मिलेगा ठीक इंफरमिशन और इस ऑर्बिटर का जो वेट है वो है 2379 केजी ठीक है 2379 की 2379 की ऑर्बिटर का बजन है आप बात करतें लेंड विक्रम कुछ चांद की सताय पर भारत की पहली सफल लेंडिंग के लिए डिजा सिग्नल तूट चुके हैं ठीक है तो एक कॉश्चन से इस तरह के कॉश्चन बनेगी कि लेंडर विक्रम जो था उसका क्या काम सथ उसकी लेंडिंग कराई जानी थी ठीक है और इसका जो वेट है वो रखा गया था 1471 यानि की 1470 किलोग्राम का इसका पजन है ठीक है और वि इंप्वर्टन पार्ट है इस चनलियान टू में तो रूबर ए आई संचाले 6 पही अबाहन है इसका नाम प्रज्यान रखा गया ठीक है तो रूबर ए आई संचाले 6 पही अबाहन ।्टीक है जैसे मैं आपको बताया पिक्चर में देख सकते हैं इस तरह से यह रोबर ए प सोलर सिस्टम पर वहां पर सुरी की रोशनी आईगी और इसमें जो सोलर पैनल रगी होंगे उसमें क्या होगी एनर्जी अब्जरब होगी दैन उसके बाद में वह काम करेगा इजरों चंद्यान 2 को 22 जुलाई ठीक है यह आपको डेट याद रखनी है कि जो 22 जुलाई को 2 मतल चंद्यान 2 भारत का चंद्मा पर दूसरा मिसी था ठीक है तो ही पहला जैन दों तो लौट एकम एक अक्टूबर 2008 ना फर्सलुंट हुआ था सेकेंड हुआ आपका 2019 में ठीक है 22 जुलाई को ठीक है और इसकी जो लेंडिंग की जो डेट थी वो भी आ सकती तो 6 अगस्त रखी ले थी ठीक है 6 अगस्त 2019 को इसकी लेंडिंग की क्या थी एक डेट फिक्स थी ठीक है तो यह हैं इंपोर्टेंट कुछ टॉपिक ठीक है हुआ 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 है